यम्मी है ना तो इसे हम बना रहें माइक्रोए में सिर्फ पांच मिनट में जी हां सी पांच मिनट में ये सॉफ्ट स्पॉंजी केक बनकर रेडी हो जाता है और ये इतना यम्मी और इतना टेस्टी है ना कि बस आप इसे एक बार खाएंगे ना तो खाते रह जाएंगे तो चलिए फड़ा फट शुरू करते हैं देखते हैं कि इस केक को हमने कैसे पांच मिनट के अंदर वो भी माइक्रोए में बना कर तेयार किया है तो चलिए शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बोल लेना है और आपके घर में जो भी कप आप यूज करते हैं या कोई कटोरी हो कोई भी एक चीज और उसी से हम सारा इसका जो है माप रखेंगे तो मैंने यहाँ पर यह कप लिया है, जो हम चाई के लिए यूज करते हैं और इसी कप से मैं सारा मेजरमेंट करूंगी इस के के लिए तो बहुत ही इसी ली आपको भी समझ में आजएगा कि किसे इसे मेजर करना है तो एक मिक्सिंग बोल में सबसे पहले मैं इस कप से 1 कप मैदा को मैदा को हम इस इस को स्वाड़ में डाल देंगे to pick lado कुझ ऐसे two-Äड़ का थोड़ा सा बूर याने two-th Bobo फसे थोड़ा सा जादा हमें νो। पॉड़ा सा आध में उस मीश्ज और खण कर देंगे या फिर इस तरह का spoon हो तो उससे आप 2.5 spoon baking powder डालिए और अगर आप baking soda यूज़ करना चाहते हैं तो 2 spoon baking powder और half spoon baking soda आप इसमें मिला जिजे इसके बाद इसी कप से मैंने इसमें एक कप डाला है चीनी तो चीनी आप एक कप पूरा यूज़ करिए तभी थोड़ी मिठास रहेगी क्योंकि powder sugar जो है वो ज्यादा नीठी नहीं होती तो इसलिए पूरा एक कप चीनी इसमें मिक्स कर दीजिए और इसे हम ड्राय ही पहले अ आधा कप दूद और दूद भी हम इसमें डालेंगे तो एक एक करके हम बागे जो वेट इंग्रीडियंट्स है ना वो अब इसमें मिक्स करेंगे तो कप जो है आमने सेम रखा है तो आपके पास मेशिंग कप स अगर नहीं है तो इस तरह आप कोई भी कप अपने घर में यूज करना है मतलब थोड़ा सा गरम पानी इससे केक जो है ना बहुत फ्लॉफी बनता है तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक करते रहेंगे तो अगर 3-4 से जाधा आपको लगता है कि पानी चाहिए तो आप एक कप पूरा पानी य यह रनिंग बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी की होनी चाहिए अब कोई भी जो बोल है या कंटेनर है जो कि आप माइक्रोवेफ में यूज करते हैं चाहिए वो प्लास्टिक का हो या कांच का हो उसे अच्छे से पहले तेल से हमें ग्रीज कर लेना है पुरा उपर तक अच्छ संभ लना है अब इसमें हम ढालेंगे सूखा मैदा और इसे अच्छे सेट डिस्ट कर लेंगे और पूरे कॉर्णल तक ताक ही जो साइटसोआशनां इसमें भी पूरा आच्छी तरह मैदा फाटल ज़ाये और इसमें जो हमारा बरतन है इसमें चिपकेगा Means और जो और उसके बाद जब सारा मिक्षर हम डाल देंगे ना तो थोड़ा सा जो कंटेनर उसको डैब कर लेंगे ताकि जो बबल्स वगे रहे हैं वो इसमें निकल जाए तो इस मिक्षर को मैं माइक्रोवेव में प्लेस कर रही हूं और इसे मैं पहले दो मिनट के लिए चलाओंगी जाँ कर चलाएए ताकि आपको पता चलिए की आप केक कि बनता है तो डिबेंट करता है माईक्रोवेव के यीट पे की केक इतने जल्दी बनता है तो पहले मैंने 2 मिनाट के लिए इसे रख दिया है अब 2 मिनट बाद मैंने इससे चक किया तह देखिए राई सोना शुरू ह लेकिन बीट से अभी यह पका नहीं है तो वापस मैं इसे टू मिनट थर्टी सेकंड के लिए रखूंगी अगर नाइफ बिल्कूल सही निकल बने दो थर्टी सेकंड से आप और इस से माइकर वे रख सकते हैं अब मैं इसे फोक से थोड़ा सा गूल कर रही हूं और इसमें मैं डालूंगी आधा कप दूद और उसमें मैंने एक चम्मत चीनी मिलाई है तो वो इस तरह डालने से क्या होगा कि हमारा जो केक है ना वो बहुत मॉइस्ट हो जाएगा और उसमें जो अंदर तक बिल्कुल ची जाने में बहुत ही यमी लगेगा तो इसके बाद मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था थोड़ी देर के लिए ताकि यह थंडा हो जाए क्योंकि अगर हमने गरम गरम इसे पल्टा ना तो यह अच्छे से नहीं निकलेगा तो जब यह अच्छी तरह पूरा थंडा हो जाए तब ही हमें इसे एक प्लेट में पलट लेना है तो देखे कितना साफ निकला आया और यह सिफ मैदा है जो उपर लगा हुआ है और इसे वापास हम पलट कर और उपर से हमम इसे थोड़ा सा निउटेला के साथ डेकोरेट करेंगे तो निउटेला लगाने से ना इसका जो फ और साइट्स में भी हमें नूटेला आच्छी से स्प्रेड कर देना है और नूटेला तो वैसे भी बच्चों का फेवरेट होता है और यह ना भी होना तो भी आप इस तरह ही खाएंगे तो भी एक बहुत यहमी लगता है और इसे आप आइस्क्रीन के साथ पेयर करिये देखे क्या मज़ेदार लगता है और उपर से मैंने थोड़ा सा चौकलेट सिरप भी डाल दिया है थोड़ा और इसे इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए तो देखा आपने सिर्फ पाश मिनट में इतना स्पॉंजी इतना सौफ फलफी केक बनकर रेडी हो गया और पाश मिनट में बच्चों को ये इतना अच्छा टेस्टी कुछ मिल जाएना तो वो तो बस खुश हो जाएंगे और आपका भी टाइम बहुत जादा बच जाएगा तो इस तरह बनागर जरू ट्राइ केजिए इस चौकलेट केक को और बिलकुल मजा लीजिए इसका आइस क्रीम के साथ और चाई के साथ जिसके साथ भी आप इसे खाना चाहते हैं और ऐसे ही ये डिजर्ट खाईए खाने के बाद बहुत मजा आएगा तो ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक जरू कर दीजेगा तो मिलती हूं मैं फिर से एक नई रेसिपी एक नए वीडियो के साथ तब तक के ले टेक केर और थैंक्स ववाचिं